Welcome friends, welcome to my channel. एक बार फिर से Review. मैं हूं रहमत दिल्ली से और आज का वीडियो जो है ना बहुत सारे लोगों को हेल्प करेगी, बहुत सारे लोगों को। तो मेरे पैरों में हो गया है स्प्रेन या स्ट्रेन कह लें, मोच कह लें, तनाव कह लें, जो कि अक्सर किसी न किसी को कभी न कभी लाइफ में एक बार होता ही है और बहुत दिक्कत उठाना पड़ता है। इसकी वजह से बहुत सारे डेली रूटीन के वर्क आपके हैम्पर हो जाते हैं और दुख दर्द तो होता ही है। तो मेरे साथ भी कुछ ऐसा हुआ, सीढ़ियों से उतरते वक्त जो मेरा बैलेंस थोड़ा सा गड़बड़ाया और जो मेरा पैर है वो कलट गया। कलट जाना इन सेंस मुड़ गया, जिससे मुझे फ़ील हुआ कि जो मेरी कनेक्टिव टिश्यू है एंकल के पास की, वो बहुत ज़्यादा खिंचा गई है। एक बिल्कुल स्प्रिंग के जैसा मुझे फ़ील हुआ, इलास्टिक जैसा फ़ील हुआ कि वहाँ पे बहुत ज़्यादा खिंचाव हो गया और उससे जो है मुझे बहुत कस के दर्द हुआ। और दर्द होने के बाद जो मुझे ऐसा फील भी हुआ कि मेरा पैर जो है वो थोड़ा फूलने लगा। तो एक पल के लिए ऐसा फील हुआ कहीं फ्रैक्चर तो नहीं हुआ, तो ऐसा लगा कि नहीं फ्रैक्चर नहीं हुआ, मेरी जो कनेक्टिव टिश्यू होती है वो बहुत ज़्यादा खिंच गई है। कनेक्टिव टिश्यू दो तरह की होती है, एक लिगामेंट एक टेंडॉन। लिगामेंट वो होता है जो बोन से बोन को कनेक्ट करता है कनेक्टिव टिश्यू, और टेंडॉन वो होता है जो बोन और मसल्स को कनेक्ट रखता है। तो यही दोनों टिश्यू में कुछ ना कुछ चोट आ जाती है और इसकी वजह से चलना फिरना और डेली का जो रूटीन वर्क होता है वो बहुत ज़्यादा हैम्पर हो जाता है, क्योंकि उसमें बहुत दर्द भी होता है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल मैंने अपने लिए एक फ़र्स्ट एड लिया। जैसा ही ऐसा हुआ मैंने सबसे पहले क्रेप बैंडेज मंगवा कर अपने पैरों में कस के बांध लिया और उसके बाद घर में जो आइस था ना, मैंने उससे आइस पैक की तरह कपड़े में बांध कर पैरों में लगाना शुरू कर दिया। अगर आपके पास आइस बैग जो होता है वो नहीं है तो कोई भी आइस क्यूब को लेके एक कपड़े में रैप कर लें और इस तरह से पैर पे ज़रूर लगाएं। ये वीडियो मेरे दूसरे दिन की है, पहले दिन मैं वीडियो बनाने लायक नहीं थी, तो मैंने ये सारा वीडियो सेकंड डे पे शूट किया है और सेकंड डे में मेरा हाल बहुत सही हो गया था। फर्स्ट डे में ऐसा फील हो रहा था कि सिर्फ रोऊं, तो <laughs> उसके बाद जो है मेरा सेकंड डे का जो हाल था वो बहुत अच्छा हो गया। कैसे हुआ इस वीडियो के थ्रू ही आपको पता चलेगा। तो यहाँ पर ये मैं दिखा रही हूँ कि फ़र्स्ट एड में क्या करें। सबसे पहले क्रेप बैंडेज करें, आइस पैक ले लें, या आपके पास आइस बैग हो तो वो उसका भी इस्तेमाल करें। आइस बैग किस तरह का होता है मैं दिखा देती हूँ। तो मैंने ये भी मंगवा लिया था हिक्स का ये आइस बैग, और इसमें आप रीयूजेबल है, इसमें आइस डालकर आप आराम से आइस का सेक ले सकते हैं। तो मेरा सेकेंड डे में इस तरह का हो गया, तो बहुत राहत मिल चुकी थी। तो ये मैंने मेरे पास मूव और वॉलिनी था जो कि मैंने फ़र्स्ट एड में यूज़ किया था। आइस और वॉलिनी मूव और क्रेप बैंडेज मैंने अपने फ़र्स्ट एड में यूज़ किया था, जो कि मुझे सामने जो दिखा स्प्रेन होने के बाद मैंने वो किया, लेकिन राहत नहीं मिली। दिन के 10 बजे मतलब मेरे साथ ऐसा हुआ और शाम के 6 बजे तक मुझे कोई आराम नहीं मिला इस फ़र्स्ट एड को करने के बाद भी। बीच में मैंने होम्योपैथिक मेडिसिन भी अपने लिए मंगवा ली थी। तो ये आर्निका क्यू है जो कि मैंने अपने जहाँ पे चोट लगा था ना वहाँ पर लगाया था, और साथ में हेपेरिकम मैंने हाइपेरिकम 30 मैंने खाया था 2 टाइम इतनी बड़ी शीशी से, लेकिन मुझे कोई भी फ़र्क नहीं पड़ा दर्द में। दर्द वैसे ही हो रहा था, मैं बाथरूम तक उठकर नहीं जा पा रही थी, चल भी नहीं पा रही थी। उसके बाद मुझे रात में ये दवा मिली, इसका नाम है ज़ीरोडॉल SP। आप देख लें, मैं आपको पूरा दिखा दे रही हूँ। आप इसके जो भी इसके इंग्रेडिएंट्स हैं नोट कर लें। और ज़ीरोडॉल SP इसका नाम है। ये मेडिसिन मैंने खाई अपने फैमिली डॉक्टर से पूछकर। रियली ये मेडिसिन मुझे ना रात भर में इतना आराम दिया। सुबह उठकर मैं खड़ी होने लायक थी कि मैं आराम से अपना जो डेली रूटीन वाला वर्क होता है वो मैं कर लूँ ख़ुद का, किसी के भरोसे या मतलब किसी का सहारा लिए बिना। बाथरूम जाना, ब्रश करना, मतलब ये सब अगर ये सब भी ना कर पाओ तो मतलब रोना आ जाता है ना। तो ये दवा मुझे बहुत आराम दिया। मतलब एक दिन में मैं आराम से अपना सारा काम करने लगी, ख़ुद का, दूसरे का नहीं करने लगी, अपना सारा काम मैं ख़ुद से अपना करने लगी। और ये एक ऑइंटमेंट है, इसका नाम आप देख लें, डिक्लोफेनाक इसका नाम है। और ये ऑइंटमेंट बहुत अच्छा है। और मूव और वॉलनी से कोई असर नहीं पड़ा, पर इसको 2 बार लगाने के बाद ही मुझे बहुत अच्छा असर हो गया था। ये वीडियो बनाने का मकसद ही यही था कि जो लोग डॉक्टर के पास नहीं जा रहे हैं, ऐसा उनको हो गया है, घर पर है, परेशान हो रहे हैं ना, तो मेरी ये वीडियो देखकर ये सारी मेडिसिन मंगाकर यूज़ करें और अपना दर्द, दुख दर्द को दूर करें। और जब उनका दुख दर्द दूर हो जाता है ना, तो मुझे ज़रूर दुआ दें। तो जो मेडिसिन मैंने आपको दिखाई थी, वो जो टैबलेट दिखाई थी, सिर्फ डॉक्टर ने मुझे 4 खाने को कहा था, 4 से ज़्यादा ना लें। अगर ये सब करने के बाद भी अगर आपका दुख दर्द दूर नहीं हो रहा है तो प्लीज़ जाके एक्सरे कराएं, डॉक्टर को दिखाएं, वो कुछ सीरियस ही है। तो ये तो मैं यहाँ पर दिखा रही हूँ अपना ये आइस बैग खोल कर आप लोगों को। तो यहाँ पर मैंने पैरों में ऑइंटमेंट लगा लिया है और मेरा पैर कुछ इस तरह का हो गया है। क्रेप बैंडेज खोलने के बाद बहुत दर्द दुख जो है वो दूर हो चुका है और मुझे बहुत आराम मिल गया। आप ज़रूर इसको इस्तेमाल करें। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक।